नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Aim of learning में। आज की वीडियो का टॉपिक है Sanskrit Ruchira सप्तम वर्गीय पाठ्यपुस्तक से हम लेंगे आज तृतीय पाठ, यानी कि तीसरा पाठ, ठीक है। तो इस पाठ का नाम क्या है? स्वावलंबनम। इसका मतलब क्या हुआ? आत्मनिर्भरता, ठीक है। इस पाठ में क्या बताया गया है? इस पाठ में है दो मित्रों की कथा है, इस पाठ में कहानी है, ठीक है, जो कि एक आत्मनिर्भर है और एक पराधीन है, जो कि दूसरों पर आश्रित रहता है, ठीक है। इस कहानी में ये बताया गया है कि जो स्वावलंबी यानी कि आत्मनिर्भर जो है वह सदा ही सुखी रहता है और जो दूसरों पर आश्रित रहता है वह हमेशा दुखी रहता है। सबको अपने अपने काम जो है वह स्वयं ही करना चाहिए, इस पाठ में ये आपको बताया गया है, ठीक है। तो हम शुरू करते हैं। अच्छा, इस पाठ में जो है वह संख्यावाची शब्दों से भी आपको अवगत कराया गया है, ठीक है। चलिए बच्चों, कहानी को पढ़ना शुरू करते हैं। कृष्णमूर्ति है श्रीकंठश्च मित्रे आस्ताम, यानी कृष्णमूर्ति और श्रीकंठ श्रीकंठ यह दो मित्र थे। श्रीकंठस्य पिता समृद्ध आसीत्। श्रीकंठ के पिताजी जो थे वह समृद्ध यानी कि धनवान अमीर थे, ठीक है। अतः तस्य भवने सर्वविधानि सुख साधनानि आसन, इसीलिए उनके घर में, भवन में, घर में सभी विधानी यानी कि सभी सुख सुविधाएं और सभी संसाधन मौजूद थे। तस्मिन् विशाले भवने, उनके विशाल बड़े घर में चत्वारिशत स्तंभा आसन, चालीस खंबे थे। तस्य अष्टादश प्रकोष्ठेषु पंचाशत गवाक्षा, गवाक्षा क्या होता है? खिड़कियां। उनके अठारह कमरों में पचास खिड़कियां थीं और चतुष्चत्वारिशत द्वाराणी यानी कि चवालीस दरवाजे थे। षट् त्रिशत विद्युत व्यंजनानि च आसन, अर्थात वहां पर छत्तीस विद्युत व्यंजनानि यानी पंखे थे बिजली के। तत्र दश सेवकः निरंतर कार्य कुर्वन्ति स्म, वहाँ दस नौकर जो थे, सेविका माने नौकर, यानी कि दस नौकर निरंतर यानी लगातार काम किया करते थे। परम परम पर कृष्णमूर्ति माता पिता च निर्धनो, कृष्णमूर्ति के माता पिता जो, जो थे वह निर्धन थे और कृषक दंपति यानी कि किसान थे, ठीक है। तस्य गृहम, उनका घर आडंबर विहीन यानी कि आडंबर विहीन माने दिखावे से दूर, साधारणश्च आसीत और साधारण था।
आगे देखते हैं, एकदा श्रीकंठः तेन सह प्रातः नववादने तस्य गृहम् अगच्छत्। नववादने यानी कि सुबह के नौ बजे, ठीक है, यानी कि एक दिन श्रीखंड श्रीकंठ उसके साथ यानी दूसरे अपने मित्र के साथ में सवेरे नौ बजे ही उनके घर पे आ गया। तत्र कृष्णमूर्ति तस्य माता पिता च स्वशक्त्वा श्रीकंठस्य आतिथ्यम अकुर्वन्। तब कृष्णमूर्ति और उनके माता पिता ने अपने स्वशक्तिया यानी अपने सामर्थ्य के अनुसार श्रीकंठ का क्या किया, अतिथि सत्कार किया। एतद् दृष्ट्वा यह देख करके श्रीकंठ अकथयत, श्रीकंठ बोले, मित्र, हे मित्र, अहम भवताम सत्कारेण संतुष्टोस्मपि, हम तुम्हारे सत्कार से मैं बहुत ही संतुष्ट हूँ। आगे है, केवलम इदमेव मम दुःखः यत् तव गृहे एकोऽपि भृत्य नास्ति। ठीक है, केवल यह बात मुझे दुखी कर रही है। क्या चीज? कि तब माने तुम्हारे घर पर, एको अपि माने एक भी, भृत्य माने कौन, नौकर नहीं है। ठीक है, मम सत्काराय भवताम बहु कष्ट जातम, मेरे सत्कार के लिए आप सबने जो है बहुत कष्ट उठाए हैं। ठीक है, मम गृहे तु बहवः कर्मकरः सन्ति। ठीक है, मेरे घर में तो बहुत से सेवक हैं। कर्मकरः माने सेवक, यानी मेरे घर में तो बहुत से सेवक हैं। अब हम देखते हैं, तदा कृष्णमूर्ति अवदत्। ठीक है, तब कृष्णमूर्ति बोला, मित्र, हे मित्र, ममापि अष्टो कर्मकराः सन्ति, मेरे भी आठ नौकर हैं। क्या बोला वह कि मेरे भी अष्टो माने आठ नौकर हैं। ते च दो पादो, ठीक है, दो हस्तो द्वे नेत्रे। कौन कौन से बताए उसने कि दो पैर हैं, दो हाथ हैं और दो नेत्र हैं। ठीक है, अब हम आगे देखते हैं, श्रोते इति, और दो कान हैं। श्रोते माने कान, यानी कि उसने अपने आठ नौकर कौन कौन से बताए कि मेरे पास तो दो पैर हैं, दो हाथ हैं, दो आंखें हैं और दो कान हैं। एते प्रतिक्षणम मम सहायकः, ठीक है, ये हर पल मेरे सहायक हैं। ठीक है, किंतु तब भृत्या, परंतु तुम्हारे नौकर सदैव सर्वत्र, यानी कि हमेशा ही सभी जगह उपस्थिता भवतु न शक्नुवन्ति, यानी कि तुम्हारे नौकर सर्वदा माने सदैव, सदैव सर्वदा माने हमेशा ही सभी जगह पर उपस्थित नहीं हो सकते हैं।
हम्म त्वं तु स्वीकार्य भृत्याधीन, तुम तो अपने कार्य के लिए अपने सेवकों के अधीन हो, यानी कि तुम अपने कार्य के लिए किसके अधीन हो? अपने सेवकों के। यदा यदा ते अनुपस्थितः तदा तदा त्वं कष्टम अनुभवसि, यानी कि जब भी वे अनुपस्थित रहते हैं तब तब तुम्हें बहुत ही कष्ट होता है। स्वावलंबे तु सर्वदा सुखमेव, स्वावलंबन में हमेशा सुख है, यानी स्वावलंबन यानी कि क्या बताया था मैंने? आत्मनिर्भरता, यानी कि आत्मनिर्भरता में हमेशा ही सुख है। न कदापि कष्टम भवति, कभी भी कष्ट नहीं होता है। ठीक है, आगे है श्रीकंठ अवदत, श्रीकंठ बोला, मित्र हे मित्र, तव वचनानि श्रुत्वा, तुम्हारे वचनों को सुन करके मम मनसी महती प्रसन्नता जाता। मम मनसी यानी मेरे मन में, महती माने बहुत ही प्रसन्नता हुई। अधुना अहमपि स्वीकार्याणामपि स्वमेव कर्तुम इच्छामि, यानी कि अधुना माने क्या है? अब, अब से मैं भी, अहमपि यानी कि मैं भी, स्वकार्याणि अपने कार्य को स्वयं करूंगा। भवतु यानी कि ठीक है। सार्धद्वादशवादन मिदम यानी कि अब साढ़े बारह बज चुके हैं। कितने बज गए? साढ़े बारह बज चुके हैं। साम्रत्यम गृहम चलामी, अब मैं घर चलता हूँ। इस तरीके से दोनों मित्र आपस में उनका बातचीत खत्म हो जाती है और जो श्रीकंठ था वह अपने घर चला जाता है। तो बच्चों पाठ का सारांश यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आया होगा। Thank you.